हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि तीन साल से हरियाणा का युवा सीईटी के जाल में, इस बवंडर में फंसा हुआ है और अब फाइनल स्टेज पे आके और भी ज्यादा इसको, अ, प्रताड़ित किया जा रहा है मानसिक रूप से, क्योंकि सारे एग्जाम हो चुके हैं। ग्रुप एक, दो, छप्पन, सत्तावन Haryana Police का पीएमटी पीएसटी हो चुका है, एग्जाम हो चुका है। लेकिन अब दोस्तों इंतजार है कि रिजल्ट कब आएगा, ज्वाइनिंग कब आएगा। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसी खबरें भी आ रही हैं जो इस चीज को थोड़ा सा और हम ये कह सकते हैं कि बैकफुट पे भेजने का काम कर रही है। हरियाणा की इस पॉलिसी पे, जो सीईटी में चार गुना की पॉलिसी पे एक और केस हुआ है, और एक नहीं दोस्तों बैक टू बैक दो केस यहाँ पे हुए हैं। और दूसरा दोस्तों, हरियाणा सरकार जो मौजूदा सरकार है वो भी भंग होने की तैयारी में है। तो क्या है पूरी अपडेट, क्या होगा रिजल्ट और ज्वाइनिंग का, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा। आइए बात करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको केस दिखा देता हूं। ये जो केस हुए हैं दोस्तों, पॉलिसी को चैलेंज करने के लिए हुए हैं। और ये केस कई बच्चे कहेंगे पुराना नहीं है ये केस, ये रजिस्ट्रेशन डेट आप देख सकते हो तीस अगस्त दो हज़ार चौबीस की है, ठीक है, यानी कल ही ये केस आपका रजिस्टर हुआ है। और आज इस केस की दोस्तों सुनवाई है, ठीक है, अर्जेंट टाइप का ये केस है। ये है जी Pankaj and another state of Haryana and another, ठीक है। एडवोकेट का नाम देख सकते हैं कमलदीप सिंह हुड्डा है, स्टेटस अभी पेंडिंग है, ठीक है जी। एक तो ये केस आज इसकी सुनवाई है, कोर्ट नंबर जो रूम नंबर रहेगा सात में इसकी सुनवाई चलेगी इकतीस अगस्त, यानी आज ही इसकी सुनवाई होनी है दोस्तों। एक और केस यहां पे रजिस्टर हुआ था दोस्तों उनतीस अगस्त को, यानी एक दिन पहले, ठीक है, और ये भी अर्जेंट में है, ठीक है। और ये आप देख सकते हो Subendar and state of Haryana and others, और यहां पे वही एडवोकेट साहब हैं जो इनके हैं, ठीक है। इन एडवोकेट साहब का क्या नाम है, कमलदीप सिंह हुड्डा। तो इनके भी भैया कमलदीप सिंह हुड्डा ही एडवोकेट है, यानी एडवोकेट दोनों का सेम है। एक केस हुआ है उनतीस तारीख को, दूसरा केस हुआ है तीस तारीख को। और ये जो केस है दोस्तों ये हुआ है जो पॉलिसी है हरियाणा सरकार की सीईटी को लेके, उसको इन्होंने चैलेंज किया है कि ना तो सीईटी इन्होंने क्वालिफाई किया, ठीक है दोस्तों, सीईटी क्वालिफाई नहीं किया। आपको पता है कि सीईटी जो पास बच्चे हैं, सीईटी पास बच्चे तीन लाख अठारह हजार हैं, ठीक है, लगभग लगभग बता रहा हूं तीन सवा तीन लाख के आसपास बच्चे हैं जिन्होंने सीईटी क्वालिफाई किया हुआ है। उनका जो रिजल्ट आया था उसमें लिखा हुआ था कि आपका ये मार्क्स है और आपका सीईटी क्वालिफाई है कि नहीं है, तो उसमें उनका क्वालिफाई लिखा हुआ था, ठीक है दोस्तों। फिर इन्होंने बोला कि भैया मेंस के एग्जाम में हम चार गुना बच्चों को बुलाएंगे, ठीक है, लेकिन आपने देखा कि कुल मिला के लगभग बीस हजार के आसपास ही बच्चों को बुलाया, बाकी को नहीं बुलाया गया।
इसमें भी बहुत सारे बच्चे क्या हुए, रिपीट हुए, यानी चार गुना भी इन्होंने ठीक से नहीं बुलाए। तो ये भी कहीं ना कहीं दोस्तों क्या था, गलत था दोस्तों। तो इन्हीं सब चीजों को लेकर कोर्ट में दो लगातार केस हुए हैं। अब ये केस डिसमिस होंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा ये आने वाला समय तय करेगा। और एक की सुनवाई तो आज ही है, हो सकता है कि भैया इस पे, अ, क्या होगा ये कहना मुश्किल है, ठीक है। हो सकता है डिसमिस हो जाए, हो सकता है कि भैया इसको फाइल को ओपन करने के लिए, अ, दोनों पक्षों को बोल दिया जाए कि अपना अपना पक्ष रखिए, या हो सकता है कि भैया आगे क्या होगा अगली डेट मिल जाएगी। तो जो भी होगा आपको हम अपडेट बता देंगे दोस्तों, ठीक है। दूसरी बात यहां पे दोस्तों निकल के आ रही कि आज हरियाणा सरकार के कैबिनेट की मीटिंग है दोस्तों, और आज जो है मौजूदा सरकार जो है भंग हो सकती है, बाकायदा यहां पे अनुमति मांगी है, ठीक है। यहां पे लिख सकते हो मानसून सत्र नहीं बुलाया तो सरकार को भंग करनी होगी, ठीक है दोस्तों। इकतीस को कैबिनेट बैठक की तैयारी, आयोग से मांगी मंजूरी, मानसून सत्र की तिथि संभव, ठीक है दोस्तों। तो ये है कि भैया आज अगर इन्होंने नहीं बुलाई तो फिर आपका जो विधानसभा जो ये जो हमारी सरकार है ये आपकी भंग हो जाएगी, ठीक है। चुनाव आचार संहिता के बीच में मानसून सत्र राज्य सरकार ने चुनाव आयोग से इकतीस अगस्त को कैबिनेट बैठक की इजाजत मांगी है। आयोग इजाजत देता है तो विधानसभा का मानसून सत्र बुलाने या फिर विधानसभा भंग करने का निर्णय लिया जा सकता है। तो जहां तक संभावना है दोस्तों ये विधानसभा यहां पे भंग हो सकती है, क्योंकि सरकार ऑलरेडी फिलहाल अल्पमत में चली हुई है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग बीजेपी से गए हैं, दूसरी पार्टियों में, दूसरी पार्टियों से बहुत सारे लोग बीजेपी में भी आए हैं। और आपने देखा बगावत का दौर जो है जारी है, कोई इधर से उधर भाग रहा है, कोई इधर से उधर भाग रहा है। तो ऐसे में मानसून सत्र थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, तो विधानसभा यहां पे भंग होने की संभावना ज्यादा है दोस्तों, ठीक है। हरियाणा विधानसभा का पिछला सत्र दोस्तों तेरह मार्च को बुलाया गया था, इसमें सीएम साहब ने विश्वास हासिल किया था दोस्तों। छह माह के अंतराल में विधानसभा का सत्र बुलाना जरूरी होता है। वर्तमान विधानसभा का कार्यकाल जो है तीन नवंबर तक है। यदि आयोग की मंजूरी मिलती है तो सरकार की कैबिनेट बैठक कर पाएगी। सरकार को बारह सितंबर तक विधानसभा सत्र बुलाना जरूरी है। और विधानसभा सत्र में ऐसा नहीं कि खाली बीजेपी जाएगी, और भी जो अन्य पार्टी विधायक है वो भी आएंगे दोस्तों, तभी ये मान्य होगा। ऐसा नहीं करने पर विधानसभा भंग करने का विकल्प बचता है, ठीक है दोस्तों। तो ये चीजें आप यहां पे देख सकते हैं। बता दें कि विधानसभा का सत्र बारह सितंबर तक बुलाया जाता है तो भाजपा सरकार पांचों अध्यादेशों को विधेयक के तौर पर विधानसभा में पेश कर सकती है।
अब सरकार बहुमत में होने से इन विधेयकों को पास कराने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यह भी हो सकता है कि अनुमति अगर मिल जाएगी तो जो बचे हुए पांच विधायक है, कौन कौन से मेरे को नहीं पता विधेयक, इनको पास कराया जा सकता है, तो ये भी पॉजिटिव अपडेट हो सकती है। और एक और चीज भी हो सकती है कि अगर मान लो सरकार ये कंटिन्यू रहती है विधानसभा, तो हो सकता है कि आपके रिजल्ट और ज्वाइनिंग के बारे में भी सोच लिया जाए दोस्तों, ठीक है। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट अहमद कौर ने कहा कि विधान नियमानुसार अध्यादेश की वैधता विधानसभा तारीख से केवल छह सप्ताह तक रहती है। यदि सत्र बुलाया जाता है तो पांचों अध्यादेशों को विधेयक है तौर पर पेश करना ही होगा। विधानसभा को भंग कर दिया जाता है तो फिलहाल अध्यादेशों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों। आज ये तय होगा, शाम तक पता लगेगा कि विधानसभा यहां पे भंग होगी या मानसून सत्र बुलाया जाएगा। अगर मानसून सत्र बुलाया जाता है, यानी विधानसभा कंटिन्यू रहती है, तब तो हो सकता है कि आपके रिजल्ट और ज्वाइनिंग के बारे में सोच लिया जाए कि भैया सितंबर में भी हम आपका रिजल्ट ज्वाइनिंग दे सकते हैं, क्योंकि सरकार का अभी टर्म जो है बचा हुआ है। आप देख सकते हो कब तक है भैया, यहाँ पे जो कार्यकाल बचा हुआ है नवंबर तक, ठीक है, तीन नवंबर तक कार्यकाल बचा हुआ है। तो हो सकता है कि आपको कुछ पॉजिटिव अपडेट मिल जाए। लेकिन अगर दोस्तों मान लीजिए विधानसभा भंग हो जाती है तो फिर तो आपका रिजल्ट और ज्वाइनिंग आपको विधानसभा चुनाव होने के बाद ही मिलेगा, अगली सरकार बनने पे, ठीक है। फिर तो गई भैंस पानी में दोस्तों। वो कहते हैं ना कि सरपंच जी तो चल दिए, तो अगर विधानसभा भंग हो जाएगी तो सरपंच जी तो चले जाएंगे, फिर गांव को कौन संभालेगा? तो वही सेम चीजें है, ठीक है। तो ये चीजें हैं, फिलहाल अपडेट यही आ रही है कि सरकार भंग हो सकती है, बाकी देखते हैं क्या होगा। और दूसरा ये आपने देख लिया दोस्तों कि एक तरफ युवा ये भी कह रहे हैं कि भैया कोई भी जो सरकार राजनीतिक पार्टी है वो रिजल्ट और ज्वाइनिंग को लेकर यहां पे कोई भी राजनीतिक लाभ ना ले, चुनाव आयोग ये सुनिश्चित करे दोस्तों, ठीक है। पत्र में यह भी लिखा गया कि सरकार ने ग्रुप सी की भर्ती में चार गुना बुलाने के लिए वादा किया था, लेकिन वो भी ठीक तरह से उन्होंने नहीं बुलाया, ठीक है भाई। तो फिलहाल अपडेट ये है कि हरियाणा सीईटी पॉलिसी को लेकर दो केस बैक टू बैक हुए हैं कोर्ट में, और दूसरा यह है कि आज यह तय होगा कि सरकार रहेगी या भंग हो जाएगी। अगर रहती है तो फिर आपके लिए कुछ पॉजिटिव अपडेट्स आ सकती हैं, क्योंकि आपने ट्विटर कैंपेन पे बहुत अच्छा प्रयास किया, ट्विटर ट्रेंड भी किया, लेकिन किसी भी राजनीतिक व्यक्ति ने, विशेषकर सरकार के किसी नुमाइंदे ने, प्रतिनिधि ने कोई भी रिएक्ट नहीं किया आपके रिजल्ट और ज्वाइनिंग को लेकर। खुद सीएम साहब को भी ये चीजें पता होती हैं कि भैया ये चीजें चली हुई हैं, लोग जा रहे हैं, मांगे कर रहे हैं, लेकिन कोई बयान तक नहीं आ रहा, कोई नोटिस तक नहीं आ रहा, तो कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ चला हुआ है दोस्तों। अभी अचानक से रिजल्ट देंगे, ज्वाइनिंग देंगे, ये कहना मुश्किल है। बाकी जो दिख रहा है वो आपको हम बता रहे हैं। आगे जो भी अपडेट आएगी हम आपको डेफिनेटली बताएंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें साथ जुड़े रहने के लिए। और आपका क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद, जय हिंद।